हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं Trigonometry Tabel के tricks के माध्यम से कैसे लर्न किया जा सकता है, कैसे आसानी से आप जो है sine cos tan cosec sec cot की वैल्यू को आसानी से जान सकते हैं। एक आसान ट्रिक, आसान ट्रिक, आसान ट्रिक। देखें ध्यान से Trigonometry Tabel trick के बारे में। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक टेबल बनाना है जिसमें आपको यहाँ पे एंगल्स लिखेंगे zero, thirty, forty five, sixty, ninety degree, ये सब एंगल्स हमने लिख दिया। अब ट्रिक ध्यान से देखिएगा, tricks क्या है। तो सबसे पहले हम इसमें क्या करते हैं, एक वैल्यू लिखते हैं ज़ीरो, इसमें वन, इसमें टू, इसमें लिखेंगे थ्री और इसमें फोर। तो सबसे पहले क्या करना है, जीरो वन टू थ्री फोर लिख लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, सब में फोर से डिवाइड कर देना है, सब में फोर से भाग दे देना है। तो इसमें भी फोर से भाग दे देंगे, सब में फोर से आपको डिवाइड कर देना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, सबको अंडर रूट में कर देना है, सबका जो है वर्गमूल लेना है, सबको अंडर रूट में कर देना है, ठीक है। तो सभी को आप अंडर रूट कर देंगे, ठीक है, यह हो गया। अब जो है वैल्यू लिखना स्टार्ट करेंगे। अब ध्यान से देखिएगा, वैल्यू साइन का, साइन जीरो डिग्री की वैल्यू क्या होगी, तो अब देखें ध्यान से, यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। जीरो बाई फोर, तो जब जीरो में फोर का डिवाइड करेंगे तो जीरो हो जाएगा, अंडर रूट करेंगे तो जीरो हो जाएगा। अब यहाँ देखें थर्टी, साइन थर्टी की वैल्यू क्या होगी, तो अंडर रूट वन है, तो अंडर रूट वन जो है वन ही होगा, और अंडर रूट फोर है तो अंडर रूट फोर का क्या होता है, टू होता है, तो वन बाई टू हो जाएगा। तो साइन थर्टी की वैल्यू वन बाई टू हो गई, ठीक है। फिर ठीक है, फिर फोर्टी फाइव की वैल्यू, फोर्टी फाइव की वैल्यू यहाँ देखें ध्यान से, यह अंडर रूट आपका क्या है, टू है और यह फोर है, तो इसको आसानी से आप क्या कर सकते हो, कट कर सकते हो। टू वन जा टू और टू टू जा फोर, तो वन का अंडर रूट वन हो जाएगा, ठीक है। और यह यहाँ टू वन जा टू, टू टू जा फोर, यहाँ टू होगा, तो यहाँ पे टू का अंडर रूट क्या हो जाएगा, अंडर रूट टू हो जाएगा, ठीक है। तो under root two by four को सॉल्व करने पे क्या आ जाएगा, one by under root two, तो यह हो जाएगा आपका साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू। अब आप देखें साइन सिक्सटी की वैल्यू क्या होगी, अब यहाँ पे देखें अंडर रूट थ्री है, तो अंडर रूट थ्री को आप अंडर रूट थ्री रहने दें और under root four, under root four की वैल्यू क्या होगी, टू, तो यह हो गई आपकी। अब यहाँ पे देखें under root four by four, four one से कट जाएगा वन बार में, फोर फोर कट जाएगा और अंडर रूट वन बचेगा, तो अंडर रूट की वैल्यू वन की वन हो जाएगी। तो इस तरह से आपने देखा साइन जीरो की वैल्यू जीरो, थर्टी की वन बाई टू, फोर्टी फाइव की वन बाई रूट टू और सिक्सटी की रूट थ्री बाई टू और नाइन्टी का वन हो गया। अब जो है ठीक इसका उल्टा कर देंगे तो कास की वैल्यू हो जाएगी। ये जो वैल्यू आप लिखे हैं ठीक इसका उल्टा कर देंगे तो कास की वैल्यू हो जाएगी। देखें ध्यान से, तो यहाँ पे वन लिखना है, तो यह जीरो की वैल्यू हो गई। यहाँ पे रूट थ्री बाई टू लिखना है, रूट थ्री बाई टू लिखना है, और यहाँ पे वन बाई टू लिखना है, वन बाई रूट टू हो गया, और यहाँ पे वन बाई टू लिखना है और यहाँ पे जीरो, ठीक है। तो साइन का ठीक उल्टी उल्टा जो वैल्यू होता है वो कास की वैल्यू हो जाती है, ठीक। अब आ गए हम टेन की वैल्यू, तो टेन की वैल्यू देखें ध्यान से कैसे निकालेंगे। हाँ तो दोस्तों टेन की वैल्यू निकालने के लिए एक फार्मूला अप्लाई करेंगे, sine theta, sine theta equal to sine theta बटे कॉस थीटा। यहाँ टेन थीटा इक्वल टू क्या होता है, साइन थीटा बटे कॉस थीटा। जो साइन थीटा का वैल्यू है और कॉस थीटा की वैल्यू है, इसको आपस में डिवाइड करेंगे, भाग देंगे, और वह वैल्यू होगी टेन थीटा का। जैसे यहाँ पे साइन थीटा की वैल्यू जीरो है और कॉस थीटा की वैल्यू वन है, तो यह हो गया zero by one, zero by one, तो यहाँ पे आपकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। तो जीरो में वन का डिवाइड करेंगे तो जीरो हो जाएगी, ठीक। अब आ गया आपका थर्टी की वैल्यू क्या होगी, टेन थर्टी की वैल्यू, तो आप ये डिवाइड करेंगे, डिवाइड किस में करेंगे, साइन थीटा बटे कॉस थीटा। साइन थर्टी की वैल्यू क्या है, वन बाई टू है, ठीक है। और किसको डिवाइड करना है, थ्री बाई टू से, under root three by two को, तो डिवाइड करना है इसको, तो डिवाइड करेंगे किससे, under root three by two को। अब आप सॉल्व करना जानते हैं, वन बाई टू, तो डिवाइड को चेंज करते हैं मल्टीप्लाई में, तो मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो टू बाई रूट थ्री हो जाएगा, टू बाई रूट थ्री हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो यह क्या हो जाएगा, वन बाई रूट थ्री। तो यह वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन बाई रूट थ्री हो जाएगी, वन बाई रूट थ्री हो जाएगी, ठीक। ठीक इसी तरह से इसको भी सॉल्व करेंगे, तो वन बाई रूट टू और वन बाई रूट टू, इसको आप डिवाइड करेंगे तो वन हो जाएगा, इसको भाग देंगे तो वन हो जाएगा। फिर इसको डिवाइड करेंगे आप, इसको डिवाइड करेंगे आप, ठीक है ना। तो इसको जब डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, यह है आपकी वैल्यू है रूट, यह वैल्यू है आपकी रूट थ्री बाई टू, और डिवाइड किससे करना है, वन बाई टू, तो डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करके उल्टा कर देते हैं तो टू बाई वन हो जाएगा, टू से टू कैंसिल, तो रूट थ्री बाई वन, तो रूट थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा रूट थ्री। अब आ गए यहाँ पे, यहाँ पे आप देखो ध्यान से, अब इसको जो है आप, हाँ अब इसको डिवाइड करेंगे, ठीक है, इसको डिवाइड करेंगे इसकी वैल्यू क्या होगी, तो यहाँ पे आप देखें ध्यान से, इसकी वैल्यू हो जाएगी आपकी, हाँ इसकी वैल्यू आप लिखेंगे यहाँ पे दोस्तों, यहाँ ये वन से जीरो में भाग देना है, वन से जीरो में भाग देना है, तो वन से जीरो में भाग देते हैं तो क्या वैल्यू आती है, अपरिभाषित, अपरिभाषित। तो यह क्या हो जाएगी, साइन टेन नाइन्टी की वैल्यू क्या हो जाएगी, अपरिभाषित, ठीक है। अब हम लोग पहुंचते हैं कोसेक पर। अब ध्यान दें यहाँ पे, अब ध्यान देने वाली बात है कि जो आपकी साइन की वैल्यू थी, साइन की वैल्यू थी उसकी उल्टी वैल्यू जो हो जाएगी कोसेक की हो जाएगी, उसका उल्टा वैल्यू क्या हो जाएगा, कोसेक का हो जाएगा। तो साइन का उल्टा क्या होता है, कोसेक होता है, साइन का उल्टा क्या होता है, कोसेक होता है, ठीक है। तो यह जीरो है, जीरो का उल्टा करना है, ठीक है, तो जीरो बटे वन, जीरो बटे वन क्या हो जाएगा, अपरिभाषित, अपरिभाषित हो जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ वन बाई टू है तो वन बाई टू का उल्टा क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है। फिर आपका है वन बाई रूट टू, तो वन बाई रूट टू का उल्टा क्या हो जाएगा, रूट टू हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर है रूट थ्री बाई टू, तो रूट थ्री बाई टू का उल्टा क्या हो जाएगा, ठीक है, उल्टा का जाएगा टू बाई रूट थ्री हो जाएगा। ठीक है, फिर वन है तो वन का उल्टा क्या हो जाएगा, वन बाई वन, तो वन हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से साइन का उल्टा वैल्यू लिख दिए हमने तो कोसेक की वैल्यू हो गई। अब हम आते हैं कॉस की वैल्यू, तो कॉस का उल्टा क्या होता है, सेक होता है। कॉस का उल्टा क्या होता है दोस्तों, सेक होता है। ठीक है, तो कॉस की वैल्यू वन है तो वन का उल्टा क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे रूट थ्री बाई टू, तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा, टू बाई रूट थ्री हो जाएगा। ठीक है, फिर यह वन बाई रूट टू, तो वन बाई रूट टू का उल्टा क्या हो जाएगा, रूट टू हो जाएगा। ठीक है, वन बाई टू, तो वन बाई टू का उल्टा क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। अब यहाँ पे जीरो, जीरो का उल्टा मतलब zero by one, zero by one का मतलब अपरिभाषित। फिर यहाँ पे अब क्या हो जाएगा, अपरिभाषित हो जाएगा। अब आते हैं कॉट थीटा की वैल्यू पे। कॉट थीटा वैल्यू किसकी उल्टी होती है, टेन थीटा की वैल्यू की। टेन थीटा की वैल्यू की उल्टी वैल्यू कॉट थीटा होती है। ठीक है, अब यहाँ पे tan theta, tan zero, zero by one, zero by one क्या हो जाएगा, अपरिभाषित, अपरिभाषित हो जाएगा। फिर आपका वन बाई रूट थ्री, तो वन बाई रूट थ्री का उल्टा क्या हो जाएगा, रूट थ्री हो जाएगा। ठीक है, वन, वन का उल्टा क्या हो जाएगा, वन बाई वन, तो वन हो जाएगा। ठीक है, फिर यहाँ पे अब आ गए आपका रूट थ्री, रूट थ्री का उल्टा क्या हो जाएगा, तो रूट थ्री बाई, ठीक है, वन बाई रूट थ्री हो जाएगा, वन बाई रूट थ्री हो जाएगा। फिर अनंत, अनंत का उल्टा क्या लिखेंगे, जीरो, जीरो, ठीक है ना, यह, यह हो जाएगा आपका, हाँ, यह क्या हो जाएगा, जीरो। तो इस तरह से आप आसान ट्रिक के माध्यम से आप जो है पूरे Trigonometry वैल्यू को लर्न कर सकते हैं जीरो से नाइन्टी की वैल्यू में। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।